Hello students, welcome back. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ALTERNATION OF GENERATIONS IN BRYOPHYTES। तो ब्रायोफाइट्स में ALTERNATION OF GENERATION बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, अभी हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले क्या है कि ALTERNATION का मतलब क्या होता है कि जब जो ब्रायोफाइटा की जनरेशंस हैं, गैमेटोफिटिक जनरेशन और स्पोरोफिटिक जनरेशन, उसमें जो ALTERNATION होती है, ALTERNATION मतलब कि अल्टरनेट, एक बार गैमेटोफिटिक फेज, दूसरी बार स्पोरोफिटिक, फिर गैमेटोफिटिक, फिर स्पोरोफिटिक, तो ये होता है ALTERNATION, ठीक है। तो जनरली क्या है, देखो ब्रायोफाइटा में जो है ALTERNATION OF GENERATION होती है, और जो ALTERNATION OF GENERATION होती है वो होती है दो जनरेशंस के बीच में, गैमेटोफिटिक और स्पोरोफिटिक फेज के बीच में, ठीक है। और ये दोनों ही जो गैमेटोफिटिक और स्पोरोफिटिक फेज होते हैं वो मॉर्फोलॉजिकली डिस्टेंट होते हैं, डिफरेंट होते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं गैमेटोफिटिक फेज की। तो गैमेटोफिटिक फेज इंडिपेंडेंट होता है, मतलब कि वो स्पोरोफिटिक फेज में, स्पोरोफाइट में डिपेंडेंट नहीं होता। दूसरा ये ऑटोट्रॉफिक होता है, यानी कि खुद का फूड खुद ही प्रिपेयर करते हैं, हैप्लॉइड होते हैं और गैमीट्स को बियर करते हैं। गैमीटोफाइट में या गैमेटोफिटिक फेस में गैमीट्स की फॉर्मेशन होती है। उसके बाद हम बात करेंगे स्पोरोफिटिक फेस। तो ये डेवलप होता है स्पोर्स से। जब स्पोर्स जर्मिनेट करते हैं तो उसके बाद स्पोरोफाइट बनता है और तभी स्पोरोफिटिक जनरेशन स्टार्ट होती है। गैमीट्स रिप्रेजेंट, जहां पे क्या होता है कि जब गैमेटोफिटिक फेस में क्या होगा, गैमीट्स होते हैं, तो जहां पे गैमीट्स की फॉर्मेशन हो जाती है तो वहां पे गैमेटोफिटिक फेस खत्म हो जाता है, ठीक है। उसके बाद स्टार्ट फिर फर्टिलाइजेशन होगी, फिर जाइगोट बनेगा, वो जर्मिनेट करेगा और वहां से स्टार्ट होगी हमारी स्पोरोफिटिक फेस। जो मेल और फीमेल गैमेट है वो आपस में फ्यूज करते हैं और जाइगोट बनाएंगे, जो कि क्या होता है, डिप्लॉइड होता है। ये जाइगोट जो है मदर सेल की तरह एक्ट करता है ऑफ अ स्पोरोफिटिक फेज। जब ये जाइगोट जर्मिनेट करता है ना, हम इसे क्यों कह रहे हैं कि ये मदर सेल की तरह एक्ट करता है फॉर स्पोरोफिटिक फेज, क्योंकि जब ये डिप्लॉइड जाइगोट जो है जर्मिनेट करता है तो उससे क्या बनता है, स्पोरोफाइट बनता है, और जहां पे स्पोरोफाइट बन गया वहां से स्पोरोफिटिक फेज स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अब क्या है कि स्पोरोगोनियम जो है वो सबसे सिंपल स्ट्रक्चर होता है, यानी कि स्पोरोफाइट जो है वो कंप्लीटली डिपेंडेंट होता है गैमेटोफाइट में। देखो गैमेटोफाइट तो क्या था, इंडिपेंडेंट था, वो तो किसी भी डिपेंडेंट नहीं था, लेकिन जो हमारा स्पोरोफाइट होता है वो डिपेंडेंट होता है गैमेटोफाइट में, मेनली फॉर न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन के लिए ही ज्यादा डिपेंडेंट रहता है, ठीक है।
जो स्पोरोजिनस टिश्यूज होते हैं, क्या होता है कि कैप्सूल होती है, फुट सीटा कैप्सूल होती है ना, तो कैप्सूल में क्या होते हैं, स्पोरोजिनस टिश्यूज होते हैं, और इन स्पोरोजिनस टिश्यूज में क्या होता है, रिडक्शन डिवीजन होती है, यानी कि मियोसिस होती है, और उसके बाद उससे क्या बनते हैं, मियोस्पोर्स बनते हैं। रिडक्शन डिवीजन की वजह से मियोस्पोर्स बनते हैं कैप्सूल में, और ये स्पोर्स क्या होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं। तो फिर कैप्सूल की जो वॉल है वो ब्रेक होती है और सारे ही स्पोर्स बाहर आ जाते हैं, डिस्पर्स हो जाते हैं, और जो हैप्लॉइड स्पोर्स बनते हैं उन हैप्लॉइड स्पोर्स से क्या बनता है, हैप्लॉइड गैमेटोफाइट बनता है। अब क्या चीज है, यहाँ पे एक टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है प्रोटोनीमा। क्या होता है, और इसे मेंशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोटोनीमा क्या होता है कि जब स्पोर्स जो हैं वो लैंड करते हैं एक सुटेबल सबस्ट्रेटम में और कंडीशंस फेवरेबल होती हैं, और तो उस टाइम पे जब स्पोर्स की जर्मिनेशन के बाद जब हैप्लॉइड स्पोर जर्मिनेट करते हैं तो जर्मिनेशन के बाद जो फर्स्ट स्ट्रक्चर बनता है उसे हम बोलते हैं protonema. So the first structure formed after the germination of spores when they land on the suitable substratum under favorable conditions is known as protonema. ठीक है, तो यहाँ पे आप डायग्राम की हेल्प से आपको इजीली जो है समझ में आएगा। देखो गैमेटोफाइट है, गैमेटोफाइट जो है हैप्लॉइड होता है, यहाँ पे एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम होंगे, एंथ्रोजॉइड और एग मेल और फीमेल है, आपस में फ्यूजन होगा इनका और क्या बनाएँगे, जाइगोट। बस इतना ही था, सिर्फ इतना था गैमेटोफिटिक फेस। उसके बाद क्या हुआ देखो, फिर क्या होगा कि जाइगोट बना और जाइगोट बनने के बाद फिर जर्मिनेशन होगा और स्पोरोफाइट बनेगा। जाइगोट डिप्लॉइड होता है तो अगर डिप्लॉइड स्ट्रक्चर जर्मिनेट करेगा तो उससे डिप्लॉइड स्ट्रक्चर ही बनेगा आगे। ठीक है, तो स्पोरोफाइट भी हमारा जो है टू एक्स है, यानी कि डिप्लॉइड है। फिर कैप्सूल में जो है स्पोर्स होंगे वो भी टू एक्स होते हैं, स्पोर मदर सेल्स जो होते हैं। फिर स्पोर मदर सेल्स में रिडक्शन डिवीजन होती है, जिसकी वजह से क्या होती है, जो स्पोर्स बनते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं। स्पोर्स की जर्मिनेशन होगी और जर्मिनेशन के बाद क्या होगा, प्रोटोनीमा बनेगा, और प्रोटोनीमा जब पूरा डेवलप करेगा उससे क्या बनेगा, गैमेटोफाइट बनेगा, जो कि क्या होगा, हैप्लॉइड होगा। ठीक है, तो ये है हमारा ALTERNATION, एक बार गैमेटोफिटिक फेस, फिर स्पोरोफिटिक, फिर गैमेटोफिटिक, फिर स्पोरोफिटिक। तो ये जो एक ALTERNATION होती है ना, इसे हम बोलते हैं ALTERNATION OF GENERATION IN BRYOPHYTES। अब ब्रायोफाइट जो है वो एपोस्पोरी और एपोगैमी शो करते हैं।
तो सबसे पहले अगर हम बात करें एपोस्पोरी की, जब क्या होता है, वैसे क्या होता है कि जो हैप्लॉइड स्पोर्स होते हैं उससे हैप्लॉइड गैमेटोफाइट डेवलप होगा, हमें पता है। लेकिन एपोस्पोरी में क्या होता है कि जो गैमेटोफाइट होता है वो स्पोर्स से नहीं बनता है, ठीक है। वो किससे बनता है? स्पोरोफाइट में जो वेजिटेटिव सेल्स है जब वो उससे बनेगा, जब गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट के वेजिटेटिव सेल से बनेगा इंस्टेड ऑफ स्पोर्स, तो हम उसको क्या बोलेंगे? एपोस्पोरी बोलेंगे। जैसे एंथोसेरोस मॉसेस हो गई, ये इसका एग्जाम्पल है। एपोगैमी क्या होती है कि जहाँ पे स्पोरोफाइट जो है वो गैमेटोफाइट से बनता है विदाउट गैमेटिक फ्यूजन, ठीक है। गैमेटिक फ्यूजन नहीं होगा, मेल और फीमेल आपस में जो है गैमीट्स वो आपस में फ्यूज नहीं करेंगे। गैमेटोफाइट जो है बन, जो स्पोरोफाइट है वो गैमेटोफाइट से ही बनेगा, पर गैमेटिक यूनियन नहीं होगा, ठीक है। एग्जाम्पल जैसे फ्यूनेरिया। तो सो होपफुली आपको समझ में आया होगा। Thank you.